जिन्हें हम भारत में gorkha या gorkha कहते हैं, उनका नाम और ओरिजिन रिलेटेड है nepal के gorkha जिले से। ओरिजिन के बेसिस पर gorkha नेपाली हैं, लेकिन नागरिकता के आधार पर gorkha को दो पार्ट्स में डिवाइड किया जा सकता है। पहले हो गए वैसे gorkha जो nepal के नागरिक हैं और दूसरे वो gorkha जो भारत के नागरिक हैं। तो भारत में रहने वाले gorkhas को कहा जाता है नेपाली मूल के भारतीय नागरिक। तो gorkhas भारतीय नागरिक हैं, यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम शुरू होती है इस बात को लेकर कि क्या assam accord के अनुसार gorkha असम के नागरिक हैं या नहीं। इसको समझने से पहले हमें इस conflict के ओरिजिन को समझना होगा। जैसे assam accord की जरूरत क्यों पड़ी। 1971 में जब पाकिस्तानी सेना ने पूर्वी पाकिस्तान या आज के Bangladesh के खिलाफ हिंसक कार्रवाई शुरू की, तो वहां के लगभग 10 लाख लोगों ने अपनी जान बचाने के लिए असम में शरण ली। लेकिन जब स्थिति नॉर्मल हुई और Bangladesh के रूप में नया देश बना, तो इनमें से अधिकांश लोग वापस लौट गए। लेकिन बांग्लादेशियों की एक बड़ी जनसंख्या असम से कभी वापस ही नहीं गई और अस्थायी लेकिन अवैध तरीके से वह असम में रहने लगे। 1971 में नया देश बना, इसके बाद भी बांग्लादेशी घुसपैठियों का आना कम नहीं हुआ, जिसके कारण असम में बांग्लादेशियों की जनसंख्या बढ़ने लगी और असम के जो लोग थे वो अपनी सांस्कृतिक विरासत को लेकर असुरक्षित महसूस करने लगे। इसी असुरक्षा के कारण 1978 में असम आंदोलन हुआ और 1983 आते आते तक ये आंदोलन इतना वायलेंट हो गया कि लगभग 2000 लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी। फिर धीरे धीरे बातचीत शुरू हुई और 15 अगस्त 1985 को assam accord या assam samjhauta साइन हुआ। ये एक त्रिपक्षीय समझौता था जो कि केंद्र सरकार, असम की राज्य सरकार और असम आंदोलन के नेताओं के बीच में हुआ था। तो इस तरह से assam accord अस्तित्व में आया। assam accord की स्टोरी को देखने से तो ये पता चलता है कि ये बांग्लादेशी घुसपैठियों के खिलाफ था, लेकिन gorkhas को ये किस तरह से इम्पैक्ट कर रहा है। असम समझौते के अनुसार तीन टाइमलाइन सेट किए गए। पहला है कि 25 मार्च 1971 के बाद असम में आए बांग्लादेशी नागरिक, हिंदू हो या मुसलमान, सभी को वापस जाना होगा। दूसरा है कि 1991 से 1961 के बीच असम में आए सभी लोगों को पूर्ण नागरिकता और मतदान का अधिकार दिया जाएगा। और थर्ड है कि 1961 से 1971 के बीच असम आने वाले लोगों को नागरिकता तथा अन्य अधिकार दिए जाएंगे, लेकिन मतदान का अधिकार नहीं दिया जाएगा। तो assam accord के अनुसार इस तरह से ये तीन टाइमलाइन सेट किए गए, जिसके आधार पर लोगों की नागरिकता और उनके अधिकार तय किए जाने थे।
नेक्स्ट है Assam Accord का Clause 6। इस Clause 6 को ही लेकर सारा डिस्प्यूट है। अभी हमने देखा कि Assam Accord के अनुसार असम का नागरिक या असमीज किसे कहा जाएगा, और जब एक बार Assam Accord के अनुसार नागरिकता तय हो गई तो फिर Clause 6 इन नागरिकों के कल्चरल हेरिटेज को प्रोटेक्ट करने के लिए various constitutional, legislative and administrative कदम उठाने की बात करता है। इस बात को ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार ने बिप्लव कुमार शर्मा की अध्यक्षता में एक कमेटी का गठन किया, जिसे Clause 6 के इम्प्लीमेंटेशन को लेकर सुझाव देने थे। कमेटी ने जो पॉइंट सुझाए उसमें असम के नागरिकों की बात की गई है और कहा गया है कि असम में रहने वाले सारे gorkha Assam Accord के अनुसार वहां के नागरिक नहीं हैं। इसका मतलब है कि उन्हें Clause 6 या असमीज होने का जो अधिकार है वो नहीं मिलेगा। जैसे कमेटी ने असमीज के हितों के लिए parliament, state assembly, local bodies और गवर्नमेंट जॉब में रिजर्वेशन की बात की। कमेटी ने लेजिस्लेटिव काउंसिल या विधान परिषद बनाने की सिफारिश की, जिसमें सीट असमीज लोकल लोगों के लिए रिजर्व होनी चाहिए। तो जब ये रिकमेंडेशन इंप्लीमेंट होगी तो गोरखास की एक बड़ी पॉपुलेशन Assam Accord के कारण इससे बाहर रह जाएगी। और सबसे ज़्यादा चिंता की बात तो ये है कि इस कमेटी ने लोकल गोरखास के राइट को प्रोटेक्ट करने के लिए कोई भी रिकमेंडेशन नहीं दी है। इसके साथ ही कमेटी ने असम के कल्चर को प्रोटेक्ट करने के लिए इनर लाइन परमिट की मांग की है। इसके तहत अगर कोई भारत के दूसरे हिस्से से असम को विजिट करना चाहेगा तो उसे इनर लाइन परमिट या परमिशन की आवश्यकता होगी। ये सिस्टम पहले से मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड एंड मिजोरम में लागू है। क्या होता है कि जब भी कोई बाहर से आता है तो वो अपना कल्चर लेकर आता है जो लोकल कल्चर के साथ मिक्स होता है। जैसे हमारा Indian culture European and Middle East के कल्चर के साथ मिक्स हुआ, और हमें अपने इंडियन कल्चर की झलक बुद्धिज्म की वजह से साउथ ईस्ट एशिया में भी देखने को मिलती है। तो पूरी दुनिया में इस तरह से कल्चर मिक्स होते हैं, ये एक अच्छी बात है। लेकिन कुछ कल्चर बहुत यूनिक होते हैं, जैसे नॉर्थ ईस्ट या अंडमान के ट्राइबल कल्चर, तो इन्हें प्रोटेक्ट करना जरूरी है और वहाँ के लोकल भी चाहते हैं कि उनका कल्चर एज इट इज बना रहे। और अभी जो NRC बन रहा है उसमें 1971 कट ऑफ रखा गया है। अब gorkha भारत के नागरिक तो हो गए, लेकिन Assam Accord के अनुसार उनमें से कुछ असम के नागरिक नहीं हो पाए। इसलिए जब भी हम किसी स्टेट की आइडेंटिटी को डिफाइन करते हैं तो हमें ध्यान रखना चाहिए कि उस स्टेट की आइडेंटिटी उनकी भारतीयता या इंडियननेस को डिफाइन कर रही है या नहीं। लगभग 25 लाख gorkha आसाम में रहते हैं।
Gorkha एटीन सेंचुरी के एंड में एज ए फार्मर भारत में बसे। 1826 में गोरखाज ने असम को बर्मीज इन्वेडर से बचाया था। तो गोरखाज का इतिहास असम में पुराना और गौरवशाली है। और हम जानते हैं कि गोरखाज दुनिया की सबसे बेहतरीन सिपाहियों में से एक होते हैं, जैसे गोरखा रेजिमेंट इंडियन आर्मी की शान है। भारत सरकार ने आश्वासन दिया है कि गोरखाज असम की one of the old community है और Assam Accord के Clause 6 को इम्प्लीमेंट करते वक्त जिस तरह से दूसरे समुदायों की हितों की रक्षा की जाएगी, उसी तरह से गोरखास के भी हितों की रक्षा की जाएगी। लेकिन गोरखा कम्युनिटी ने कहा है कि सिर्फ आश्वासन से काम नहीं होगा, उन्हें एक गैजेट नोटिफिकेशन चाहिए जो इस बात को इंश्योर करे कि Clause 6 के तहत हमारे हितों की रक्षा की जाएगी। तो गाइज आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के बीच शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।